आज की रेसिपी देखने के बाद आपको बल्कुल यकीन नहीं होगा कि आप घर में रखे कुछी समान से इतनी टेस्टी इतनी मज़ेदार सी रेसिपी बना करके तियार कर सकते हैं तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पत्ता गोवी का कबाब जो कि हम बनाएंगे बहुत ही असान तरीके से घर में रखे कुछी समान से बना करके तियार करेंगे और यकीन मानिए इतनी टेस्टी होंगे कि बस आप इसे खाते ही जाएंगे खाते ही जाएंगे तो चलिए आज की ये मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं उससे पहले अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजएगा इसके लिए हमने यहाँ पे फ्रेश पत्ता गोवी लिया है भी मार्केट में बहुत ही बड़ी बड़ी पत्ता गोवी आ रहे है फ्रेश ताजे ताजे आ रहे हैं सस्ते आ रहे हैं तो क्यो ना हम इसका मज़ा उठाएं तो यहाँ पे पत्ते गोवी को हम क्या करेंगे अच यहां पे किसी भी तरीके से इसे कट कर सकते हैं लेकिन हम इसे कट करेंगे इस तरीके से मोटे मोटे आकार में लेकिन थोड़ा से चकपटा और मज़ेदार लगता है तो खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है अब यहां एक चमच धनिया ले लिया है मैंने साथ ही आदा चमच जीरा लेंगे और आदा ही चमच हम यहां पे सौंफ ले लेंगे अब इन सब चीजों को हमें दरदरा पीस लेना है तो यहां पे मैंने इसे दरदरा पीस लिया है आप चाहे तो हमाम दस्ते में भी इसे कूट करके ले सकते हैं अब यहां पे जो पत्ता गोबी कट करके रखा था उसे हमें इस तरीके से पलसे इसमें चलाते हुए पीसना है बहुत जादा बारिक नहीं चलाना है बह मोईशर है वो सूजी अच्छे से अब्जॉब कर लेगा जो कि हमारा नाश्टा जो है वो पॉफिक बन करके तयार होगा और सूजी डालने से हमारा नाश्टा जो है वो देर तक क्रिस्पी भी बने रहते हैं तो इस तरीके से इसे अच्छे से मिला लेंगे और 5 मिनट अब यहां पर दो मीडियम साइज के प्याज मैंने लंबे लच्छों में कटकर लिया है और धिये सारा हम यहां पर धनिया अब इसे बाइंडिंग देने के लिए अधा कप दियाि और यहां पर पूरा नहीं प्याद करेंगे जिससे हमें बाइंडिंग के लिए जरूरत होगी साइजनी आका बद版 के दिगाड छीचरी हम्दाने में ज़या होः करेंगे तो यहां में बहुत कम रखनी है बहुत ज्यादा नहीं रखनी है क्योंकि इसमें हमें पत्ता गोभी का टेस्ट चाहिए बेसन का नहीं तो इस तरीके से हाथों में थोड़ा सा पानी लगा लेंगे जिससे की हमारा नाश्ता जो है जब हम इसे फ्राइ करेंगे तो क्या होगा कि उपर की लेर जो है वो देर तक सिखेगी और यह अंदर से अच्छे से पक जाएंगे तो इसकी हम पिकया शेप बना लेंगे इस तरीके से तो आप अपने मन मुताबिक कोई भी शेप बना सकते हैं और मैं इसे सेलो फ्राइ कर रही हूँ अगर आप चाहे तो इसे डीप कर सकते हैं खाने में वह भी बढ़िया लगेंगे अब इसके बाद इसे हमें उलर्टे-पलर्टे हुए मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन होने तक से लेना है तो ध्यान रहे हमने इसे थोड़ा सा मोटा रखा है इस वज़े से मीडियम फ्लेम पे फ्राइय करना है तो यह लिजे बन के तयार है बहुत ही मज़दार सा पत्ता गोबी का हमारा यह वेज कबाब लग रहा है ना बिल्कुल नॉन वेज कबाब की जैसे तो यकीन मानिए जब आप इसे बनाएंगे ना तो नॉन वेज कबाब खाना भूल जाएंगे इतने मज़दार इतने बच्चों को बहुत ज़दा पसंद आएंगे और रोज बच्चे आपसे जिद करेंगे यही बनाने के लिए तो इस गुलाबी सी ठांड में चाई के साथ मज़दार से कबाब की मैं मिलती हूँ कल सुबह एक और मज़दार और सिंपल रेसिपी के साथ तिल नन टेक केर और बाइ थांक ये फूटन